Hey guys, एक और नहीं वीडियो में आ गया हूँ, Realme का C11 आज मलेशिया के अंदर ओफिचली लॉंच हो गया है, यहाँ पर दोस्तों वीडियो चालो करने से पहले यह बता दू कि Realme एक चाइनीज कंपनी है, यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे क्या इसकी प्राइजिंग है वहीं क्या इसके specs है, पहले दोस्तों में बात करूँगा इसकी डिजाइन से, तो फ्रेंट में इसके अंदर आपको एक V-shaped notch मिलती है, वहीं पर आपको बैक में इस बार dual rear camera मिलता है, वहीं पर दोस्तों आपको dual rear camera मिल जाता है boxy cutout के साथ, वहीं पर दोस्तों आपको बैक मिलती 3.5mm order jack मिल जाता है, वहीं पर आपको triple card slot का support भी मिल जाता है, 196 gram पर आपको इस smartphone देखने को मिलता है, वहीं पर दोस्तों डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर आपको 6.52 inches की, एक HD plus की display मिल जाती है, 720p वाली IPS LCD, 20 ratio 9 का expect ratio मिल जाता है, वहीं पर आपको दोस्तों गोरु देखने को मिल जाता है, 2GB के राया मिल जाती है, LPR 4X वाली, वहीं पर आपको 32GB की storage मिल जाती है, EMMC 5.1 वाली, वहीं पर दोस्तों बात करें, इसके अंदर आपको Realme UI मिल जाता है, based on Android 10, इसके अंदर आपको बैक में dual camera मिल जाता है, primary sensor आपको 13 मेंपिसल का मिलता है, 2 में देखने को मिल जाती है, इसके अंदर आपको front में 5 एपिसल की selfie देखने को मिल जाती है, 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है, और आपको 10W का fast charging का support, 10W तो नॉर्मल ही होती है, वहीं पर दोस्तों अगर आपको 7,560 रूपीज का, अगर Malaysian प्राइसें करते हैं, तो होता है, अगर द मुबाइल दोस्तों, हर एक मुबाइल कुछ ना कुछ चाइना का लगाई होता है, तो वीडियो को इसी message खतम करते है, वीडियो को पूरा देखतरी का चैनल को सबस्ते लिए